ही नहीं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से one of the finest, safest and purest ingredient के साथ होगा। So guys, I hope you are ready. Last video में हमने जो डिस्कस किया था कि फर्स्ट टाइम एवर हम मिलकर सप्लीमेंट को डिजाइन करेंगे और बनाएंगे ताकि वो सप्लीमेंट इंडिया में नहीं वर्ल्ड में one of the best supplement with the finest and purest composition हो। और मैंने आप लोगों से पूछा था कि आप गेस करिए कि हम कौन से सप्लीमेंट डिजाइन करने वाले हैं। काफी लोगों ने बहुत अमेजिंग कमेंट्स करे, बहुत आ, मुझे मल्टीपल चैनल से मुझे रिस्पॉन्स आए। जैसे मैंने आपको ये भी बताया था कि आने वाले टाइम में एक नहीं बहुत सारे सप्लीमेंट्स जो हैं वो मैं लॉन्च करने का प्लान कर रहा हूं with proper research and studies. लेकिन अब से मैं आपको सबको इन्वॉल्व करूंगा ताकि वो सप्लीमेंट सिर्फ मैं ही नहीं आप लोग मेरे साथ मिलकर क्रिएट करें, जिससे डबल बेनिफिट होगा। पहला बेनिफिट ये कि आपको नॉलेज मिलेगी कि जो जो इंग्रेडिएंट उसमें हम डाल रहे हैं वो क्यों डाल रहे हैं, किस बेसिस पे डाल रहे हैं, उसकी क्या रिसर्च है, उसके ऊपर क्या एविडेंसेस हैं। तो ये आपको अमेजिंग नॉलेज तो गेन होगी होगी, लेकिन इस नॉलेज का ही यूज करते हुए हम मिलकर वो सप्लीमेंट को डिजाइन करेंगे। और इस अमेजिंग कंसेप्ट को जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो स्टार्ट कर रहे हैं हम एक सुपर प्री वर्कआउट से। यस, प्री वर्कआउट एक ऐसा सप्लीमेंट है जिसके ऊपर आप लोगों ने मेरे से बहुत क्वेश्चन पूछे और हर बार मैंने ऑलमोस्ट सिमिलर आपको जवाब दिया। अगर आप मेरी पिछले वीडियोस भी चेक करेंगे, वो जवाब क्या था? वो जवाब ये थे कि आज भी मैक्सिमम जो प्री वर्कआउट्स हैं, मैं अच्छे प्री वर्कआउट्स की बात कर रहा हूं, यूजलेस तो 90% तो बिल्कुल ही रद्दी हैं, ठीक है, लेकिन जो अच्छे प्री वर्कआउट्स भी हैं उसकी जरूरत हर एक इंसान को नहीं है। मैक्सिमम इंडिविजुअल्स जो वर्कआउट्स कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, उनको pre workout supplement की इतनी जरूरत नहीं होती है। एक गुड स्ट्रॉन्ग ब्लैक कॉफी वगैरह उनके लिए जनरली काफी होती है एज अ स्टिमुलेंट जो है अपने वर्कआउट को खत्म करने के लिए। और मैंने आपको यह भी बताया था कि मैक्सिमम जो प्री वर्कआउट्स हैं मार्केट में वो बिल्कुल थर्ड ग्रेड, एब्सोल्यूट रबिश और सिर्फ इसलिए बनाए गए हैं क्योंकि बाकी कंपनीज प्री वर्कआउट बना रही हैं। I am sure मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप इन मैक्सिमम कंपनीज को बोलें कि आप मुझे ये बताओ इस, इस प्री वर्कआउट में इंग्रेडिएंट डाला क्यों है, तो इनमें से ये जो बना रहे हैं तो ये भी नहीं पता है डाल क्या रहे हैं, ये सिर्फ कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, तो उसने ये डाला ये भी डालता हूं। कईयों ने तो ये करा हुआ है कि सारे देखे अच्छा ये ये सारी चीजें हैं, चलो सब कुछ डाल देता है, कुछ ना कुछ तो काम कर ही जाएगा, इस तरह से करा हुआ है। तो जो फर्स्ट पॉइंट था वो ये है कि आज भी मैक्सिमम लोगों को pre workout supplement की जरूरत नहीं है। जितना भी अच्छा सप्लीमेंट हो, इररिस्पेक्टिव, उन लोगों को प्री वर्कआउट के जो सप्लीमेंट्स आते हैं उनमें मैक्सिमम इंग्रेडिएंट्स की कोई इतनी ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती है, उनको इतनी स्ट्रॉन्ग स्टिमुलेशन नहीं चाहिए होती है। लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है जो मैंने मल्टीपल टाइम एड्रेस करी अपने लाइव सेशन में, पुराने वीडियोस में भी, कि मार्केट में जितने भी प्री वर्कआउट्स मिल रहे हैं बिल्कुल थर्ड ग्रेड इंग्रेडिएंट से भरे हुए हैं और इतने स्ट्रॉन्ग स्टिमुलेंट्स उसमें ऐड करे जाते हैं कि जो भी इंसान उसे यूज करता है वो एडिक्ट हो जाता है। उस प्री वर्कआउट के बिना उससे वर्कआउट नहीं होता और धीरे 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 जो है उसकी डिपेंडेंसी बढ़ जाती है और उसको डोजेज बढ़ानी पड़ती है। तो बहुत स्ट्रांग और हाई अमाउंट ऑफ डोजेज लेने पर भी उसको कुछ टाइम के बाद इफेक्ट नहीं आता है। और फिर आते हैं मल्टीपल साइड इफेक्ट जो इतनी स्ट्रॉन्ग स्टिमुलेशन से होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सबसे आसान और सबसे सस्ता तरीका है किसी प्री वर्कआउट को स्ट्रॉन्ग बनाने का कि उसमें कैफीन भर दो। मैंने मार्केट में कितने रद्दी प्री वर्कआउट देखे हैं और काफी इंडिया में बैन भी हो चुके हैं, अब रेगुलेशंस आ गई हैं, और इन प्री वर्कआउट्स में कैफीन जो सबसे सस्ता इंग्रेडिएंट है उसको भर भर के डाला होता है। इनफैक्ट कुछ प्री वर्कआउट्स तो ऐसे हैं जो आने वाले टाइम में वीडियोस में भी डिस्कस करेंगे, जिसमें एक एक स्कूप के अंदर 400-400 एमजी से ऊपर कैफीन है, 500 एमजी कैफीन, यानी एक can red bull में अप्रॉक्सीमेटली अराउंड 75 टू 80 एमजी कैफीन आता है। अगर आप उस प्री वर्कआउट का एक स्कूप ले रहे हैं तो उसके अंदर अप्रॉक्सीमेटली 5 से 6 can of red bull जितना कैफीन आपको मिल गया। अब आप सोच के देखिए, अगर आपने पहली बारी में इतना हाई कैफीन ले लिया, क्या आपको स्टिमुलेशन नहीं आएगी? जबरदस्त हाई आएगा, जैसे ड्रग लिया है आपने, क्योंकि caffeine is ultimately a drug. अगर इसे छोटे अमाउंट में लिया जाए तो बहुत बेनिफिशियल है, लेकिन ज्यादा में लिया जाए तो क्या होगा जो इन प्री वर्कआउट के साथ होता है। अब वो हाई इतना जबरदस्त होता है कि आप वर्कआउट जो है ऑफकोर्स स्टिमुलेशन जबरदस्त आता है, वर्कआउट पावरफुल होता है, लेकिन उसके बाद आते हैं साइड इफेक्ट्स, डिपेंडेंसी, रातों को नींद ना आना, इंसोम्निया जैसी प्रॉब्लम हो जाती हैं, कई लोगों को ट्रेमर्स आने लगते हैं, हाथ पैर कांपने लगते हैं, कईयों को हार्ट इश्यूज हो जाते हैं। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है प्री वर्कआउट के साथ जो इसमें अनरेगुलेटेड जो इंग्रेडिएंट्स ऐड करे जाते हैं। कितने सारे प्री वर्कआउट जो हैं, जैसे जैक थ्री डी वगैरह आए थे और आज भी ऐसे हैं जिसमें कोई टेस्टिंग्स नहीं है, कोई उनके पास सर्टिफिकेशंस नहीं है, उसके अंदर मल्टीपल सब्सटेंसेस हैं जो या तो बैंड हैं या अननोन है, आपको पता ही नहीं क्योंकि कोई रेगुलेशन ही नहीं है इनके ऊपर अनटिल के उनको उन बॉडी से टेस्ट कराया गया हो, जैसे you know inform sports या कलोन लिस्ट या B S C G N S F वगैरह से। तो मुझे प्री वर्कआउट बनाने का आइडिया तब आया जब लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट करी कि सर आप एक सेफ प्री वर्कआउट क्यों नहीं बनाते जो एक्चुअली में 100% प्रूवन इंग्रेडिएंट्स के साथ हो और जो वर्ल्ड की टॉप टेस्टिंग और सर्टिफिकेशंस हैं जो किसी ओलंपिक एथलीट को चाहिए अपने स्पोर्ट में उस प्री वर्कआउट को यूज करने के लिए सेफली, वो भी आप ऑब्टेन करें, जो बहुत ही रेयर है कि प्री वर्कआउट में कितने वो टेस्टिंग सर्टिफिकेशंस ली हैं। क्योंकि जिम में ही नहीं, मेरे YouTube चैनल पे नहीं, मुझे बहुत सारे स्पोर्ट्समैन ने भी ये चीज बोली कि सर आप हमें कोई ऐसा प्री वर्कआउट बताइए जो एक्चुअली में आ, आ, हम उसको यूज टू ना हो और जो बिल्कुल सेफ हो, जिसमें हमारे कोई डोप के चांसेस ना हो, जो प्रॉपर टेस्टेड हो, तो ऐसी कोई हमें प्री वर्कआउट बताइए। बिलीव मी, मुझे उनको ऐसा प्री वर्कआउट बताने में बहुत इश्यू आता है क्योंकि मुझे ऐसा कोई मिल ही नहीं रहा। जो मिल रहे हैं उनमें कई, कई जो सही भी हैं, या तो वो बहुत ओवर प्राइस्ड हैं कुछ भी, क्योंकि इंटरनेशनल है और बहुत हाई प्राइस्ड हैं, राइट। मैंने ऐसे भी देखे हैं जो छह छह हजार, आठ आठ हजार, नौ नौ हजार के प्री वर्कआउट्स हैं, राइट। सेकंड प्रॉब्लम आती है कि जो इन प्री वर्कआउट्स के अंदर इंग्रेडिएंट्स उनमें कोई टेस्टिंग सर्टिफिकेशन ही नहीं है, तो अगर उसमें कोई बैंड सब्सटेंस हुआ तो इनका करियर खराब हो सकता है। ये सारी प्रॉब्लम्स जो है मैं एड्रेस करना चाहता था। सो गाइस, अब हम डिजाइन करेंगे एक ऐसा प्री वर्कआउट जो इंडिया ही नहीं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से one of the finest, safest and purest ingredient के साथ होगा, जिसके पास जो मेजर टेस्टिंग सर्टिफिकेशन है बैंड सब्सटेंसेस की, हैवी मेटल्स वगैरह की, वो ऑब्टेन करेंगे हम।
और तब उसको लॉन्च करेंगे। और उससे पहले उसके अंदर जितने इंग्रेडिएंट्स ऐड हो रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं, उनकी रिसर्च स्टडीज क्या हैं, उनके बेनिफिट्स क्या हैं, उनके साइड इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं, हैं या नहीं हैं, उनकी कितनी डोजेज है और क्यों उतनी लेनी चाहिए या उत-, उससे कम या ज्यादा लेनी चाहिए, और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे, तब हम उस प्री वर्कआउट को लॉन्च करेंगे। तो आपके पास वो जो प्री वर्कआउट हाथ में आएगा वो सबसे ज्यादा टेस्टेड और प्योरेस्ट और हाईएस्ट क्वालिटी इंग्रेडिएंट के साथ आएगा, जिसको आप विदाउट वरीज यूज कर पाएंगे without any major side effects. मैं मेजर साइड इफेक्ट इसलिए कह रहा हूं because side effect तो आपको किसी भी चीज से हो सकता है, जो चीज even you know basic whey protein और because वो इंडिविजुअल पे होता है, लेकिन कोई भी मेजर साइड इफेक्ट के बिना प्रूवन इंग्रेडिएंट्स के साथ प्रॉपर डोजेजेस के साथ जब वो डिजाइन किया जाएगा, जिसमें सारी टेस्टिंग सर्टिफिकेशंस होंगी वर्ल्ड की फाइनेस्ट, तो आपको एक रिलायबल, एक ऑथेंटिक प्री वर्कआउट ड्रिंक जो है वो मिलेगी। तो इसमें आप लोग कैसे पार्टिसिपेट करेंगे? आप लोगों के दिमाग में बहुत सारे ऐसे इंग्रेडिएंट्स होंगे जो आपको लगता है काम करते हैं, इजंट it? कोई बोलेगा नहीं उसमें you know, uh, caffeine इतना होना चाहिए, कोई बोलेगा सिट्रुलिन होना चाहिए, बीटा एलानिन होना चाहिए, कोई बोलेगा नहीं उसमें क्रिएटिन होना चाहिए, अ, अमीनो एसिड्स होने चाहिए, कोई कुछ बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा। बिल्कुल आपके ओपिनियंस हैं, लेकिन क्या वो रिसर्च के बेस पे काम करते हैं? अगर करते हैं तो क्या वो प्री वर्कआउट में होने चाहिए? ये सारे क्वेश्चंस को आप सोचिए। इसे कहते हैं critical thinking, logical thinking, analytical thinking. और अगर आपको लगता है कि वो इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए तो कौन-कौन से ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपको लगता है प्री वर्कआउट में एक अच्छे हाई क्वालिटी प्री वर्कआउट में होने चाहिए? वो जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। और अब आता है एक बड़ा सरप्राइज आपके लिए। जब आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखेंगे और आने वाले टाइम में हम उसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में वीडियोस में डिस्कस करेंगे, तो जब वो प्री वर्कआउट लॉन्च होगा तो जिन लोगों ने कमेंट सेक्शंस में आंसर्स दिए हैं और जिनका आंसर उस प्री वर्कआउट से सब इंग्रेडिएंट से सबसे क्लोजली मैच करेगा, क्योंकि इंग्रेडिएंट्स तो मैं आप लोगों के साथ ही मिलकर उसमें डालूंगा और आपको समझाऊंगा मैं क्यों डाल रहा हूं, तो जो उस प्री वर्कआउट के अंदर इंग्रेडिएंट्स होंगे और आपके कमेंट्स में जो आपने इंग्रेडिएंट्स मेंशन करे हैं जो सबसे ज्यादा मैच करेंगे, उन विनर्स को मैं वो प्री वर्कआउट जो सप्लीमेंट हम डिजाइन कर रहे हैं वो एब्सोल्यूट फ्री ऑफ कॉस्ट एक गिव अवे की तरह दूंगा। कोई कंडीशंस नहीं, कोई आपको कहीं पे नहीं करना है। जैसे मैंने पहले गिव अवे करा था विद जीरो कंडीशंस, इसमें भी कंडीशंस कुछ नहीं है, सिर्फ ये कंडीशंस है कि आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज करें और मेरे साथ मिलकर प्री वर्कआउट डिजाइन करें। तो आप कमेंट सेक्शन में नीचे बताइए कि आपके हिसाब से एक अच्छे हाई क्वालिटी प्री वर्कआउट में कौन से इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए, और एक और चीज लिखिए कि कौन सी टेस्टिंग्स करानी चाहिए जिससे हम उस प्री वर्कआउट को 100% सेफ तरीके से सबको दे सकें, इंक्लूडिंग ओलंपिक एथलीट्स। और मैं विनर्स को सिलेक्ट करूंगा जब वो प्री वर्कआउट लॉन्च होने वाला होगा, और प्री वर्कआउट के मार्केट में आते ही, या हो सकता है उससे भी पहले, आने से ही पहले, उन सारे लोगों को वो जो प्री वर्कआउट है वो फ्री मिलेगा। कितने विनर सेलेक्ट होंगे ये अभी मैंने डिसाइड नहीं करा है, ये आपके आंसर्स की क्वालिटी पे डिपेंड करता है, लेकिन काफी सारे लोगों को वो जो pre workout supplement है वो मार्केट में लॉन्च होने से पहले उनको मिलेगा absolute free of cost as a free give away, सिर्फ साथ मिलकर उस प्री वर्कआउट या उस सप्लीमेंट को डिजाइन करने के लिए। सो I hope ये आइडियाज आपको पसंद आया होगा। फर्स्ट टाइम ऐसी चीज हो रही है YouTube पे, आज तक ना तो किसी कंपनी ने करा है, ना किसी यूट्यूबर ने करा है, ना कहीं और ऐसी चीज सुनने को मिली है जहां पे व्यूअर्स के साथ मिलके हम एक सप्लीमेंट डिजाइन कर रहे हैं। और एक ही नहीं, ये तो स्टार्ट है, आने वाले टाइम में सारे जो मैक्सिमम सप्लीमेंट्स हैं वो इसी बेसिस पे हम डिजाइन करेंगे। So guys, are you in? अगर आप रेडी हैं तो इस वीडियो के इमीडिएटली बाद अपना टाइम लीजिए, आराम से सोचिए, समझिए, पढ़िए और दो चीजें लिस्ट करनी है। नंबर वन कि अगर आपको प्री वर्कआउट चाहिए जो आपके हिसाब से one of the best pre workouts हो, तो नंबर वन उसमें क्या होना चाहिए, जो उसमें इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए वो कौन से होने चाहिए और कितनी क्वांटिटी में। और सेकंड कि अगर ऐसे प्री वर्कआउट को हम डिजाइन करते हैं तो उसमें कौन सी टेस्टिंग जो सर्टिफिकेशंस हैं, जो इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन है, टेस्टिंग्स हैं जो होनी चाहिए, जिसके बेस पे उसको हम 100% सेफ, ऑथेंटिक, डोप फ्री जो है वो प्रूव करें। सो गाइस, मिलते हैं अगले वीडियोस में जिसमें हम इनके इंग्रेडिएंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे और आपको पता लगेगा कि कौन से इंग्रेडिएंट्स काम करते हैं और कौन से नहीं करते। और ऐसी बहुत सारे अमेजिंग वीडियोस के लिए देखते रहिए we are stupid. कई बार मेरी YouTube videos काफी एक्सटेंसिव होती हैं, लंबी होती हैं, लाइव सेशंस लंबे होते हैं, तो अगर आप शॉर्ट वीडियोस और क्लिप्स देखना चाहते हैं विद प्रैक्टिकल एडवाइजेस तो मेरा Instagram हैंडल और YouTube शॉर्ट्स जरूर चेक करें।